नमस्कार, मैं हूँ Pooja Priyamvada और आज हम बात करने वाले हैं सामाजिक हिंसा से जुड़े ट्रॉमा के बारे में। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दिल्ली में फरवरी के आखिरी हफ्ते में बहुत हिंसा हुई, दंगे हुए और 50 से ज़्यादा लोगों ने इसमें अपनी जान गंवाई, 500 से ज़्यादा लोग अभी घायल हैं, अलग-अलग अवस्थाओं में घायल हैं। ये सब आंकड़े सब जगह आम बात है, लेकिन इस हिंसा का एक ऐसा चेहरा भी है जिसके बारे में बहुत कम बात हो रही है, जिसके बारे में जागरूकता कम है, और वो है इस हिंसा का जो मानसिक स्वास्थ्य पर असर पड़ा है, खासकर महिलाओं और बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य पर जो असर पड़ा है। हिंसा से जो सीधे-सीधे जिन पे असर पड़ा, जो घायल हुए या जो सड़कों पे थे, वो अक्सर ज़्यादा मर्द हैं, ज़्यादा तादाद में मर्द हैं, लेकिन महिलाओं और बच्चों पर भी इसका बेहद बुरा असर हुआ है। वो सब सेकेंडरी विक्टिम हैं। किस तरह से हैं ये समझना बहुत ज़रूरी है। पहला और सबसे जो सामान्य बात है, क्योंकि ये सब उसी इलाके में रह रहे थे, तो अ, ऐसे बहुत सी महिलाएँ और बच्चे हैं, अधिकतर हैं जिन्होंने ऐसी हिंसा, आगजनी, लूटपाट, मारपीट अपने आसपास होते हुए देखी। कईयों ने अपने घर, अपनी दुकानें, अपने स्कूल, इस सब को जलते हुए देखा, अपने किसी करीबी को भीड़ से पिटते हुए देखा। तो इस सब का एक ट्रॉमा है। दूसरा, कई ऐसे बच्चे हैं जो खुद भीड़ में किसी तरह फंस गए, एक दो बच्चों को गोली लगी है जो नाबालिग हैं, एक बच्ची, कई बच्चियां हैं जो भीड़ में फंस गईं, खो गईं, किसी के ऊपर एसिड गिराया गया। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो खुद भी हिंसा का शिकार हुए हैं। फिर ऐसे परिवारों के बच्चे हैं जिनके परिवार से किसी की मौत हो गई, किसी को बहुत गंभीर चोट है और वो अभी तक अस्पताल में है, या कोई ऐसे हैं जिनका पूरा रोज़गार चला गया। और फिर एक बहुत बड़ी संख्या तो उन लोगों की है जो पूरी तरह से बेघर हो गए हैं, जो रिलीफ कैंपों में पहुंच गए हैं, जिन्हें अब अपने भविष्य के बारे में कुछ नहीं पता कि आगे क्या होना है। जब इस कदर इतनी ज़्यादा सामाजिक हिंसा होती है तो इसमें सबसे ज़्यादा शिकार महिलाएं और बच्चे मानसिक स्वास्थ्य के संदर्भ में होते हैं। और एक जो सबसे आम उनमें तकलीफ़ पाई जाती है उसे हम कहते हैं PTSD, post traumatic disorder, stress disorder वो है। तो वहाँ पे क्या होता है कि उसके कुछ लक्षण हैं जो दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि आपकी नींद जिस तरह की है उसमें कमी आ जाती है, आप जो आपका जो खान पान का तरीका है वो बदलने लगता है, आपको फ्लैशबैक आने लगते हैं, बुरे सपने आने लगते हैं, आप बार बार वही घटनाएं आपको दिख, दिखाई देने लगती हैं, आप बहुत अलर्ट रहने लगते हैं, डरे हुए रहने लगते हैं, आपके ज़रा सी आवाज़ से आप चौंकने लगते हैं, किसी कांच के टूटने से, भीड़ की आवाज़ों से, किसी नारे से आप तुरंत वही डर महसूस करने लगते हैं। तो ये डिसऑर्डर कब है और आम भय कब है? आम भय तब है जब आ, हल्की घबराहट किसी को भी हो सकती है या आप डर भी सकते हैं ऐसी हिंसा देखने से या उसको याद करने से। लेकिन जब ये भय और ये डर और ये सारी चीज़ें, आपको घबराहट होना, पसीना आना, नींद नहीं आना, ये जब एक लंबे समय तक इस तरह से होने लगे कि ये आपके रोज़मर्रा को, आपकी रोज़ की ज़िंदगी को प्रभावित करने लगे, तब हम इसको पीटीएसडी कहते हैं। इसमें कई और लक्षण भी होंगे, जैसे कि आप जिनसे पहले मिलते थे आराम से, उनसे आपका अब विश्वास नहीं रहा, आप उनसे मिल नहीं रहे हैं, जो आप काम पहले करते थे आपका उसमें मन नहीं लगता। तो ये सब लक्षण महिलाओं और बच्चों में बहुत आम पाए गए हैं इस तरह की व्यापक हिंसा के बाद। आ, हमारे देश में इससे पहले आ, जब मुंबई में दंगे हुए उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में और फिर गुजरात में 2002 में, वहाँ शोध किया गया, खासकर महिलाओं और बच्चों पर शोध किया गया और उसमें ये पाया गया कि 35% तक ऐसी हिंसा के बाद उनमें एंजाइटी बढ़ जाती है, उनमें व्यग्रता बढ़ जाती है, वो कभी आराम से या सुकून से नहीं रह पाते। पैंसठ प्रतिशत तक पाया गया कि नींद से जुड़ी दिक्कतें हो जाती हैं बच्चों को। तो ये ये सब जो हैं ये पीटीएसडी की ओर इशारा करते हैं। इसके अलावा आप ये भी देखेंगे कि बच्चे जो हैं वो अक्सर साइलेंट विक्टिम होते हैं। बहुत सारे बच्चे जो हैं उनके पास भाषा ही नहीं है पहले तो बताने की कि वो क्या महसूस कर रहे हैं, गुस्सा है, डर है, अपने किसी करीबी को देखकर डर रहे हैं। दूसरा, आ, उनके पास अपने इमोशन, अपनी भावनाओं को समझने के लिए भी कोई ज़रिया नहीं है कि उन्हें क्या महसूस हो रहा है। तो बच्चे तो इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है, विश्व स्वास्थ्य संगठन, उन्होंने अनेक शोध किए हैं और बार-बार ये कहा है कि सामाजिक हिंसा की घटनाओं में जो महिलाओं और बच्चों पर मानसिक स्वास्थ्य के ऊपर असर पड़ता है वो बहुत सालों तक, दशकों तक उन पर रहता है और इससे पूरी सामाजिक व्यवस्था पर भी असर पड़ता है। अमेरिका में 2011 में जब आतंकवादी हमले हुए और उसके बाद वहाँ बायो टेररिज्म के लिए एक कानून बनाने की कवायद हुई 2012 में और दो हज़ार दो में, 2012 में, तो वहाँ पे उन्होंने अलग-अलग शोध किए मानसिक स्वास्थ्य को लेकर और वहाँ भी ये पाया गया कि महिलाओं और बच्चों पर सबसे लंबे समय तक इस हिंसा का असर देखा गया है और वो असर जो है वो उनके सामाजिक जीवन और उनके आसपास के लोगों के सामाजिक जीवन को भी बहुत ही बुरी तरह से प्रभावित करता है। उनकी जो सामान्य जीवन की गतिविधियां हैं उनको प्रभावित करने लगता है। बच्चों में हम कुछ और चीज़ें भी कई बार दिखाई देती हैं, जैसे कि जो थोड़ी बड़ी उम्र के बच्चे हैं, हमने दिल्ली में देखा उनके उस दौरान बोर्ड एग्ज़ाम थे, सीबीएसई एग्ज़ाम थे, वो अपने पेपर नहीं दे पाए। बहुत से बच्चे अपनी कोचिंग क्लासों में नहीं जा पा रहे हैं, छोटे बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, दोस्तों से नहीं मिल पा रहे हैं। तो इस सबको मिलाकर उनका जो भविष्य के प्रति चिंता है, अब क्या होगा, अब हमारे साथ क्या होगा, हम दोबारा कभी पढ़ पाएंगे कि नहीं, उनका जो रोज़मर्रा का एक रूटीन है वो टूट जाना, उसका उनके मानसिक स्वास्थ्य पे बहुत गहरा असर पड़ता है। इसके अलावा खासकर युवतियां जो हैं उनके ऊपर भी ये सब असर तो है ही, उसके अलावा कुछ आ, अलग आ, उनके जो सेक्सुअल वेलनेस के भी कुछ रिप्रोडक्टिव हेल्थ के भी असर हैं, जैसे कि पीरियड्स या माहवारी से जुड़ी जो समस्याएं हैं, जहां वो अब रह रहे हैं वहाँ टॉयलेट्स नहीं है, उनके पास सैनिटरी सप्लाई नहीं है, जो वहाँ मेडिकल स्वास्थ्य उनको हेल्प करने भी आ रहे हैं, मदद करने आ रहे हैं, उन उनके पास भी इससे जुड़ा सामान नहीं है या इससे जुड़ा वो उनको कोई मदद या सूचना या कुछ नहीं दे पा रहे हैं। कई ऐसी महिलाएं हैं जो गर्भवती हैं, उनका सारा मेडिकल रिकॉर्ड घरों में रह गया या जल गया या खो गया, तो अब उन्हें यही नहीं पता है कि कौन सा टीका लगना था या लग गया, या अब वो कौन से हेल्थ सेंटर में जाके आगे का चेकअप करवाएं करवाएं या नहीं करवाएं। इतनी घबराई हुई होती हैं कि वो जाना ही नहीं चाहती हैं अब घर से बाहर या जिस जगह वो रह रही हैं वहाँ से बाहर। तो ये ऐसे बहुत सारे विभिन्न तरह से महिलाओं पर भी बहुत दबाव है इसका। एक तो महिलाएं परिवारों में, ज़्यादातर परिवारों में वो ही केयर गिवर हैं, तो बच्चों का भी ध्यान रख रही हैं, जो बीमार है, घायल है, उनका भी ध्यान रख रही हैं, तो ऐसे में अपने मानसिक स्वास्थ्य पे वो बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाती हैं। भारत में वैसे भी जो हमारी गृहिणियाँ हैं उनके सुसाइड, उनके आत्महत्या के आंकड़े बहुत ही चिंताजनक हैं, और ऐसे माहौल में जब वो घरों में रहती हैं उन उन तक ज़्यादा जानकारी नहीं पहुंच पाती, ज़्यादा मदद नहीं पहुंच पाती, और उनके ऊपर इन सब लोगों के ध्यान रखने का भी दबाव है, तो ऐसे में उनका मानसिक स्वास्थ्य कई बार बहुत बिगड़ जाता है। पीटीएसडी की तो हमने बात की, लेकिन इसके अलावा एंग्जाइटी बहुत बढ़ती है और इसके अलावा डिप्रेशन, अवसाद में जाने लगते हैं बहुत लोग। बहुत लोग यहाँ पे एडिक्शन में जाने लगते हैं, तरह तरह के नशे लेने करने लगते हैं कि ये सब यादों को भूल सकें, या अपने आप से कोई दवाइयाँ खाने लगते हैं जिससे उन्हें नींद ज़्यादा आए या उन्हें ये जो घबराहट की भावनाएं थोड़ी कम हो जाए। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा चिंताजनक है, जब आप इस तरह के तनाव से गुजरते हैं तो कई बार आप में आत्मघाती या खुद को नुकसान पहुंचाने वाली भावनाएं आने लगती हैं कि जीवन का कोई मतलब नहीं है, सबने धोखा दे दिया, भविष्य ख़त्म हो गया। इस तरह के विचार जब आने लगते हैं तो वो आपको एक गहरे अवसाद में भी डाल सकते हैं। ये अच्छी बात है कि अगर हम इसमें शुरुआत में ही बच्चों को थोड़ी मदद मिले या औरतों को थोड़ी मदद मिले, मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी हुई मदद मिले, तो अधिकतर लोगों के ये जो सारे तमाम हमने लक्षणों की बात की, इनको ठीक किया जा सकता है। बच्चों के लिए ज़्यादातर आर्ट थेरेपी, या प्ले थेरेपी यूज़ होती है। आर्ट थेरेपी जिसमें उनसे चित्र बनवाए जाते हैं, उनसे कहानियाँ बताई जाती हैं, उनको समझाया जाता है कि नहीं दुनिया में सब लोग बुरे नहीं हैं, सबसे डरने की ज़रूरत नहीं है। उनको लेके सार्वजनिक स्थानों पे जा सकते हैं, उनको पार्क में लेके जा सकते हैं कि देखो सब सामान्य है, सब धीरे धीरे सामान्य हो जाएगा। तो ये नॉर्मलाइजेशन बच्चों के साथ किया जाना चाहिए। ऐसे ही जो महिलाएं हैं, क्योंकि उन्हें अक्सर सही जानकारी नहीं मिल पाती, तो उनकी हर तरह से उनके स्वास्थ्य की देखभाल होनी चाहिए पहले तो। उसके बाद मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी उनकी जो भी दिक्कतें हैं उसके बारे में उनसे बात की जानी चाहिए, उनके अपने मानसिक स्वास्थ्य के बारे में। और अगर वो केयर गिवर हैं, किसी बच्चे का, बुजुर्ग का, बीमार का, घायल का वो देखभाल कर रही हैं, तो उसको वो मानसिक स्वास्थ्य के बारे में क्या मदद कर सकती हैं, इसके बारे में भी हम उनकी मदद कर सकते हैं। इस बारे में दिल्ली हाई कोर्ट ने स्वयं संज्ञान लिया और उन्होंने ये कहा था कि मानसिक स्वास्थ्य के संबंध में महिलाओं और बच्चों के लिए खासकर, बाकी सब के लिए भी इनको सरकार की तरफ से मदद मिलना चाहिए। उसी के चलते I H B S करके एक संस्था है शाहदरा में, आ, सरकारी संस्था है, वहाँ पे क्लिनिक खोली गई है, वहाँ पे हेल्पलाइन है जिसके नंबर आप अभी देखेंगे, वहाँ पे आप बात कर सकते हैं, क्लिनिक में जा सकते हैं, वहाँ से आपको इसके बारे में साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड दिया जाएगा पहले तो। तो बहुत लोगों के लिए, अधिकतर जनसंख्या के लिए तो इतना ही काफ़ी होता है कि आपको क्या परेशानी हो रही है, क्या आपके डर हैं, क्या आप रोज़ ठीक से सो क्यों नहीं पा रहे, खाना ठीक से क्यों नहीं खा रहे, आप लोगों से मिलजुल क्यों नहीं रहे। तो उन बातों को अगर कोई प्रोफेशनल सुनता है और आपको समझाता है, कोई आपको साधारण मानसिक स्वास्थ्य की एक्सरसाइज बताता है, उससे ही बहुत फ़ायदा हो जाता है। और ये इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि मानसिक स्वास्थ्य की सेवाएं वैसे ही हमारे देश में कम हैं, तो इसके लिए समाज को ही आगे आना होगा। हम में से जो भी जितना भी ऐसे अवसाद या स्ट्रेस में जुड़े हुए लोगों को हम मदद कर सकें, हम उनसे बात कर सकें, हम उनकी बात सुन सकें, जिसे हम मानसिक स्वास्थ्य टर्मिनोलॉजी में कहते हैं एक्टिव लिसनिंग, मतलब आप उनकी बात ध्यान से सुन सकें, समझने की कोशिश करें, उनके साथ सद्भावना जताएं, उनके दुख को समझने की कोशिश करें। अगर ये सब भी हम कर पाएंगे तो ज़्यादातर लोगों की दिक्कतें थोड़ी कम होंगी और भविष्य में इन बच्चों को और इन महिलाओं को मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी और भी ज़्यादा मदद लेने के लिए इनको थोड़ी आ, आ, आराम रहेगा और शायद ये खुद को समझ पाएंगे, खुद को भी संभाल पाएंगे। तो सेल्फ केयर में भी हम इनको मदद कर सकते हैं। धन्यवाद।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।